गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं ugrasen कुशवाहा आप सभी छात्र और छात्राओं को pragati coaching एक सौ तिरालीस में हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ। आज हम आप लोगों के लिए क्लास टेंथ मैथ जो चैप्टर फर्स्ट वास्तविक संख्या है वो लेकर आया हूँ। वास्तविक संख्या को समझने से पहले कुछ और चीज़ों को समझ लेना चाहिए। संख्याओं का ज्ञान होना हम लोग को बहुत ही ज़रूरी है। यह इतना इम्पोर्टेंट है कि इसको क्लास सेवन से ही हम लोग को सिखाया जाता है और यह क्लास सेवन से लगातार पीछा करते हुए इलेवन ट्वेल्थ तक और आगे भी आता रहता है। तो आइए सबसे पहले हम लोग जानते हैं इसके बारे में कुछ बेसिक जानकारी। संख्या क्या है, इसे कितने भागों में बांटा गया है, किस प्रकार बांटा गया है, इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले जानेंगे संख्या के बारे में, संख्या है क्या। तो जानते हैं संख्या करे किसी भी चीज़ को बताने के लिए जिस राशि का प्रयोग करते हैं उसे संख्या कहते हैं। मतलब क्या, किसी भी चीज़ को बताने के लिए जिस राशि का प्रयोग करते हैं उसे क्या बोलते हैं, संख्या बोलते हैं। जैसे मैं बोल दिया कि बताइए दोस्तों मेरे पास ये कितना पेन है, तो आप क्या बताएँगे, सर एक पेन है। क्या बताएँ, एक, यानी किस राशि का मैं प्रयोग किया, एक का, तो एक हम लोग क्या हो गया, संख्या हो गया। अगर मान लीजिए मेरे पास, मेरे पास दो पेन हो गया, या मेरे पास मान लीजिए एक बुक है, मैं बोल दूँगा कि दोस्तों ये बताइए मेरे पास कितनी बुकें हैं, तो आप क्या बताएँगे, सर आपके पास एक बुक है, है कि नहीं। तो जिस किसी भी राशि को बताने, किसी भी चीज़ को बताने के लिए जिस राशि का प्रयोग करते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, संख्या कहते हैं। समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं प्राकृतिक संख्या के बारे में, जिसको बोलते हैं नेचुरल नंबर, प्राकृतिक संख्या। तो इंटीजर नंबर होता क्या है, नेचुरल नंबर होता क्या है, प्राकृतिक संख्या। तो हम लोग इसको बचपन से ही जानते हैं कि प्राकृतिक की संख्या यानी गिनती की जो संख्या होती है, प्राकृतिक संख्या, गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। गिनती की संख्या कहाँ शुरू होती है, एक, दो, तीन, चार, डॉट डॉट अनंत तक। यानी गिनती की संख्याओं को हम लोग क्या बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या कहते हैं। इसके समुच्चय को, इसके समुच्चय को जिससे समुच्चय को किससे दर्शाते हैं, यन से, यानी इसके समुच्चय को हम लोग यन से दिखाते हैं। और समुच्चय क्या होता है, तो इसको जब मझले कोष्टक में लिख देते हैं तो समुच्चय हो जाता है। तो बोलेंगे क्या कि गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। समझ में आ गया।
अब कुछ लोगों ने देखा कि अगर मान लीजिए मेरे पास एक संख्या है यक्स प्लस टू बराबर टू, ये मेरे पास एक समीकरण है, इसको जब सॉल्व किया गया तो मिला यक्स, यक्स माइनस टू यानी यक्स इक्वल टू ज़ीरो। लोगों ने देखा कि क्या इस प्राकृतिक संख्या में तो जीरो नहीं है, इस जीरो को कहाँ पर रखा जाएगा, यानी ये जो प्राकृतिक संख्या है पूर्ण संख्या नहीं, यानी पूरी पूरी संख्या नहीं है। तो इसके लिए एक और संख्या बनाया गया। कौन सी संख्या? पूर्ण संख्या। कैसी संख्या? पूर्ण संख्या। इसमें क्या किया गया, पूर्ण संख्या क्या होता है, तो इसी प्राकृतिक संख्या में यानी प्राकृतिक संख्या में जीरो को जोड़ दिया गया, यानी वह संख्या जो जीरो से शुरुआत होती हो और कहाँ तक जाती होगी, अनंत तक जाती होगी, उसे क्या बोलते हैं, पूर्ण संख्या कहते हैं। या आप दोस्तों बोल सकते हैं कि प्राकृतिक संख्या को पूर्ण संख्या कहते हैं, लेकिन उसमें क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। क्लियर है? अब बात आती है कि क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्या होती है? क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्या होती है? जी हाँ, जरूर होती है। क्यों? क्योंकि सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याओं में पूरी पूरी आ जाती है। देखिए, प्राकृतिक संख्याओं की शुरुआत कहाँ से होती है? एक से, और वह प्राकृतिक संख्या पूर्ण संख्या में है कि नहीं है? है। इसलिए सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्या होती है। लेकिन अगर मैं बोल दूं कि क्या सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक संख्या होती है, तो आप कहेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि प्राकृतिक संख्याएं तो एक से शुरू होती है और पूर्ण संख्याएं शून्य से। क्या प्राकृतिक संख्या में शून्य दिखाई दे रहा है? नहीं। इसलिए सभी सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक संख्या नहीं होती है, लेकिन सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं होती है। क्लियर? समझ में आ गया होगा आप लोग को। आगे चलते हैं। अब क्या हुआ दोस्तों कि लोगों ने एक समीकरण लिया, जैसे x plus two equal to one. इसको जब सॉल्व किया गया तो मिला यक्स बराबर वन माइनस टू, यानी यक्स का मान क्या आया, माइनस वन। लोगों ने देखा कि जो प्राकृतिक संख्या है और पूर्ण संख्या है उसमें तो ये माइनस वन नहीं है, अतः ये जो संख्या है पूर्ण नहीं है। तो उसके लिए एक सारणी और बनाया गया, एक और अन्य संख्या बनाया गया जिसका नाम दिया गया पूर्णांक। और ये पूर्णांक में क्या किया गया कि इसमें माइनस अनंत से लेकर और संख्याओं को संख्याओं को कहाँ तक रखा गया, माइनस से लेकर माइनस अनंत से लेकर प्लस इन्फिनाइट यानी अनंत तक रखा गया। इस संख्याओं को बोला गया पूर्णांक संख्या। यानी मेरा कहने का मतलब क्या कि पूर्णांक संख्या में प्राकृतिक संख्या भी आएगी, पूर्ण संख्या भी आएगी और साथ ही जो, जो संख्या का मान माइनस में आ रहा है वह भी आएगा। ठीक है, अब इस पूर्णांक संख्या को दो भागों में बांटा गया। इस पूर्णांक संख्या को कितने भागों में बांटा गया? दो भागों में बांटा गया। इधर वाली संख्या जो प्लस में है इसको बोला गया धनात्मक पूर्णांक। क्या बोला गया? धनात्मक पूर्णांक। तथा जो इधर माइनस वाली संख्या है, जो माइनस की संख्या है, उसको बोला गया ऋणात्मक पूर्णांक। ऋणात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक और ऋणात्मक पूर्णांक। जो प्राकृतिक संख्याएं धन में थी उसको धनात्मक पूर्णांक कहा गया, और जो प्राकृतिक संख्याएं माइनस यानी निगेटिव है उसे क्या बोला गया? ऋणात्मक पूर्णांक बोला गया। क्लियर है दोस्तों? आइए जानते हैं सम संख्या के बारे में। सम संख्या जिसको इंग्लिश में बोलते हैं इवेन नंबर, इवेन नंबर। सम संख्या क्या होती है? सम संख्या होती क्या है? तो जो संख्या दो से, जो संख्या दो से पूरी पूरी विभाजित हो जाती है, यानी पूरी पूरी कट जाती है, विभाजित हो जाती है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? सम संख्या कहते हैं। जैसे, जैसे दो, चार, छः, आठ, सभी क्या है? सम संख्या, सभी सम संख्या है। लेकिन अगर दोस्तों पूछ दे क्या माइनस चार सम संख्या है, माइनस छः सम संख्या है, माइनस आठ सम संख्या है? जी हाँ, यह भी क्या है? सम संख्या। देखिए दो से डिवाइड करने में पूरा पूरा क्या हो जाएगा? कट जाएगा, कट जाएगा ना। लेकिन ये माइनस में, किसमें है? माइनस में, यानी ऋणात्मक पूर्णांक है, तो इसलिए हम लोग इसको बोलेंगे ऋणात्मक, ऋणात्मक सम संख्या, ऋणात्मक सम संख्या। और जो संख्याओं का मान प्लस में आएगा, जैसे चार बटा दो कोशिका दो बार, छः बटे दो क्या मिला? दो, यानी इसको बोलते हैं धनात्मक, धनात्मक सम संख्या, धनात्मक सम संख्या। क्लियर? यानी जिस संख्या का मान दो से विभाजित करने पर माइनस में मिल जाता है वो ऋणात्मक सम संख्या। पूरी पूरी विभाजित होगी लेकिन उसका मान किसमें मिलेगा? माइनस में, वो होगा ऋणात्मक सम संख्या। और जो संख्या दो से पूरी पूरी विभाजित हो जाएगी उसका आंसर जो निकलेगा, यदि धन में प्लस में निकल गया, उसको बोलते हैं धनात्मक सम संख्या। क्लियर?
अब बात आया दोस्तों ज़ीरो का। ज़ीरो कैसी संख्या है? तो ज़ीरो भी, शून्य भी एक सम संख्या ही है। कैसी संख्या है? सम संख्या है। अब कहेंगे कैसे? तो आइए मैं आगे इसको प्रूफ करके दिखा रहा हूँ। आगे इसको प्रूफ करूँगा कि ज़ीरो सम संख्या कैसे है। ठीक है, आगे चलते हैं विषम संख्या के बारे में। विषम संख्याएं होती क्या? विषम संख्या को इंग्लिश में बोलते हैं ऑड नंबर। जानते हैं विषम संख्या के बारे में, यानी वह संख्या, वह संख्या जो दो से पूरी पूरी विभाजित नहीं होती है। जो संख्याओं में दो से डिवाइड करेंगे अगर वो पूरी पूरी विभाजित नहीं होगी उससे हम लोग बोलते हैं विषम संख्या यानी ऑड नंबर। जैसे ये सभी संख्याएँ वो है जिसमें दो से डिवाइड करने पर ये पूरी पूरी विभाजित नहीं होती है। ओके दोस्तों, तो जो संख्याओं का मान माइनस में आएगा इसको बोलेंगे ऋणात्मक विषम पूर्णांक, ऋणात्मक विषम पूर्णांक। क्लियर। और जिन संख्याओं का मान प्लस में आएगा उसे बोलेंगे धनात्मक विषम पूर्णांक। क्लियर है। यानी जिन संख्याओं का मान दो से विभाजित करने पर पूरी पूरी नहीं कटेगी और उसका मान यदि माइनस में आएगा तो ऋणात्मक विषम पूर्णांक, और जो संख्या दो से पूरी पूरी विभाजित नहीं होगी उसका मान प्लस में आएगा वो होगा धनात्मक विषम पूर्णांक। क्लियर है। आइए जानते हैं अभाज्य संख्या के बारे में। इसको बोलते हैं इंग्लिश में प्राइम नंबर। इसी अभाज्य संख्या को रूढ़ संख्या के नाम से भी जानते हैं। अभाज्य संख्या होती क्या है? अभाज्य संख्या वे संख्या होती है जो केवल एक से और स्वयं यानी अपने आप से विभाजित होती है। यानी वे संख्याएँ जो एक और अपने आप से विभाजित होती है उससे हम लोग बोलते हैं अभाज्य संख्याएँ। इसके अलावा यानी एक और अपने आप के अलावा ये किसी और संख्या से विभाजित नहीं होगी। यानी जो संख्याएँ केवल एक से और अपने आप से विभाजित होती है उस संख्याओं को रूढ़ संख्या या प्राइम नंबर यानी अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे जैसे दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, ये वो संख्या है। इसके अलावा और है जो केवल एक और अपने आप से ही कटेगी। यानी जो संख्याएँ केवल एक से और अपने आप से कटती है उन संख्याओं को हम बोलते हैं अभाज्य संख्या यानी रूढ़ संख्या। अगर बात करें दोस्तों एक से पचास तक की संख्याओं में, एक से पचास तक की संख्याओं में टोटल पंद्रह अभाज्य संख्याएँ होते हैं।
एक से पचास तक की संख्याओं में कुल कितनी अभाज्य संख्याएँ होती है? पंद्रह। अगर बात करें पचास से सौ तक की, पचास से सौ तक की संख्याओं में टोटल दस अभाज्य संख्याएँ होती है। कितनी अभाज्य संख्या होती है? दस। अगर पूरा बात करें एक से सौ तक की, तो एक से सौ तक में देखिए पंद्रह यहाँ पर और दस यहाँ पर, टोटल कितना? पच्चीस। यानी कोई पूछे आपसे कि एक से सौ तक के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं पाई जाती है, तो आप क्या बताएंगे? पच्चीस। सबसे छोटा अभाज्य संख्या, सबसे छोटा अभाज्य संख्या दो, और दो कैसी संख्या है? सम संख्या भी है। दो कैसी संख्या है? सम संख्या है। तो सबसे छोट दो क्या है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या यानी रूढ़ संख्या है। क्लियर है? आइए जानते हैं भाज्य संख्या के बारे में। भाज्य संख्या यानी कंपोजिट नंबर, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कंपोजिट नंबर। अभाज्य संख्या में अभी हम लोग पढ़े हैं कि जो संख्याएं केवल एक से और अपने आप से विभाजित होती है उसे हम लोग बोलते हैं अभाज्य संख्या। लेकिन भाज्य संख्या में क्या होती है कि भाज्य संख्याएं एक से तो कटेगी, स्वयं से भी तो कटेगी, लेकिन इसके अलावा कोई एक और संख्या से भी क्या होगी? पूरी पूरी विभाजित होगी। यानी भाज्य संख्याएं दोस्तों एक से भी कटेगी, स्वयं से भी कटेगी, लेकिन इसके अलावा एक और संख्या से भी क्या होगी? कटेगी। बोल सकते हैं कि जो संख्याएं एक से, स्वयं से तथा एक और किसी संख्या से विभाजित होती है उस संख्याओं को हम लोग भाज्य संख्या यानी कंपोजिट नंबर कहते हैं। यानी जो संख्याएं एक से, स्वयं से, इसके अलावा किसी और संख्या से विभाजित होती है उन संख्याओं को हमको बोलते हैं भाज्य संख्या यानी कंपोजिट नंबर। जैसे चार, छः, आठ, नौ, दस, डॉट डॉट। चार देखिए दोस्तों, चार, चार यह एक से भी विभाजित होगा, चार स्वयं से भी विभाजित होगा यानी चार से भी विभाजित होगा, और इसके साथ साथ ये दो से भी विभाजित होगा। यानी जो संख्याएं एक से, स्वयं से, इसके अलावा किसी और संख्या से विभाजित होती है तो उसको हम लोग बोलते हैं भाज्य संख्याएं। आप कहेंगे छः, तो छः को देख लीजिए, छः एक से भी विभाजित होगा, छः दो से भी विभाजित होगा, तीन से भी विभाजित होगा और छः छः से भी विभाजित होगा। तो जो संख्याएं एक स्वयं से इसके अलावा किसी और संख्या से विभाजित होती है तो उन संख्याओं को बोलते हैं हम लोग कैसी संख्या? भाज्य संख्या। क्लियर है? समझ में आ गया होगा। आगे चल रहे हैं। आइए दोस्तों जानते हैं जीरो सम संख्या क्यों है। हम लोग देखें अगर इस पूर्णांक में तो आठ कैसी संख्या है? सम संख्या है। अगर इस आठ से दो अंक हम पीछे जा रहे हैं तो क्या मिला? छः। कैसी संख्या है? सम संख्या है। जब इससे मैं दो अंक पीछे गया तो यहाँ पर भी क्या मिला? चार। और चार भी हम लोग कैसी संख्या है? सम संख्या है। जब इससे मैं दो अंक पीछे गया तो क्या मिला? दो। दो कैसी संख्या है? सम संख्या है। तो जब बताइए दोस्तों, इससे भी दो अंक पीछे जाएँगे तो क्या मिला? शून्य। तो शून्य भी किसी संख्या हुआ? सम संख्या हुआ। आगे देखते हैं, अब इससे दो अंक पीछे गया तो क्या मिला? दो। लेकिन किसके साथ मिला? माइनस में। उससे हम लोग कोई मतलब नहीं है। दो दो से विभाजित होगा ना, हाँ, लेकिन इसका मान माइनस में आ जाएगा, इसलिए हम लोग इसको कैसी संख्या बोलेंगे? ऋणात्मक सम संख्या बोलेंगे। जब इससे दो अंक पीछे गए तो यहाँ पर भी क्या मिला? सम संख्या ही हम लोग को मिला। यानी जब हम पूर्णांक संख्या में देखा कि जब दो अंक हम पीछे जा रहे हैं या दो अंक आगे जा रहे हैं तो जो संख्याएँ मिल रही है कैसी मिल रही है? सम मिल रही है, जिसमें जीरो भी आ रहा था, इसलिए शून्य हम लोग की कैसी संख्या है? सम संख्या है। तो अगर हमारा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा। तो अगर जो वीडियो समझ में नहीं आएगा, जो कुछ भी समझ में नहीं आया होगा, आप लोग कमेंट में कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं जो कुछ भी बताऊं आप लोग के पास तुरंत चला जाए। धन्यवाद।